Hello students, now I am going to start this poem The Tiger. The Tiger poem is written by Leslie Norris. जो पोएट है हमारे Leslie Norris, उन्होंने इस पोएम को टाइटल दिया है the tiger. In this poem, इस पोएम में a caged tiger tries to tell us, the writer wants to tell us that about a tiger. When a tiger is locked up in a cage, what type of thinking of his? Now look, a caged tiger, एक पिंजड़े में बंद tiger tries to tell us, हमें बताने की कोशिश करता है what he thinks, वह क्या सोचता है when he is locked up in a cage, जब वह एक पिंजड़े में बंद हो जाता है। स्टूडेंट्स, uh, इसमें uh, जो राइटर हैं Leslie Norris, वो जू गए हुए होते हैं और वो एक टाइगर को केज में बंद देखते हैं। उसके बाद में वो इमेजिन करते हैं। Now start the poem. Now let us start the poem. He stalks in his vivid stripes. Here जो पोएट हैं वो देख रहे हैं उसको कि he he is used for the tiger. In his vivid stripes. Stripes means धारियां, विविड मीन्स स्पष्ट, स्टॉक्स मीन्स शान से धीरे धीरे चलना। जो चीता है वो अपनी धारियां, स्पष्ट धारियों सहित वो शान से अकड़ कर चलता है। The few steps in this cage, और यह जो पिंजड़ा है वह इसमें कुछ ही कदम चलता है। On pads of velvet quiet, और उसके जो पैरों के नीचे कुशंस होते हैं, पैर के नीचे जो गद्दी होती है वो भी बिल्कुल शांत है, वो वेलवेट की तरह नरम या मुलायम सॉफ्ट होती है। इन हिज क्वाइट रेज, और उसका जो रेज है, रेज मीन्स क्रोध, वह भी बिल्कुल शांत है, यानी अपने क्रोध को शांत करके अपने पैरों से धीरे धीरे पिंजड़े में कुछ कदम चलता है वो। कौन? Tiger. Now the poet imagines that he should be lurking in shadow. Lurking means होता है छिपा हुआ, हाइडिंग। उसको शेडो में थोड़ा सा छिपा होना चाहिए। स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास, और जो लंबी लंबी घास होती है उस पर फिसलना हो चाहिए। नियर द वाटर होल, जहाँ पे पानी पीने का होल हो। वेयर प्लम्प डियर पास, और जहाँ पे मोटे और फ्रेश हिरन पानी पीने के लिए जाते हो वह वहाँ पे शैडो में छिपा हो, होना चाहिए और, और लंबी लंबी घास पे उसे फिसलना चाहिए। स्टूडेंट्स, इन फोर लाइंस में जो पोएट है उन्होंने इस टाइगर को केज में बंद हुए देखा है। उसके बाद में वह इमेजिन करते हैं कि अगर ये टाइगर यहाँ पे बंद नहीं होता तो यह क्या कर रहा होता। तभी वो कह रहे हैं कि कहीं वो शेडो में छिपा हुआ होता, लंबी लंबी घास पर फिसल रहा होता और जहाँ पर मोटे और प्रेस हिरन पास हो रहे होते, मीन्स गुजर रहे होते, नियर द वाटर होल, पानी पीने के लिए, यह वहाँ पर होना चाहिए था। He should be snarling around houses, उसे घरों के चारों ओर जोरदार आवाज में बोलना हो, चाहिए होता। एट द जंगल्स एज, जो जंगल के किनारे पर होते हैं। Baring his white fangs, fangs means नुकीले दांत, अपने शप, अपने सफ़ेद नुकीले दांतों को खोलकर his claws terrorising the village, और गाँव वालों को डराते हुए होना चाहिए था। But he is locked in a concrete cell, लेकिन यह तो एक ठोस सेल में, कोठरी में बंद किया हुआ है। He is behind bars, वह सलाखों के पीछे है। He is behind bars, यह वह सलाखों के पीछे है। Stalking the length of his cage, और अपने पिंजड़े की लंबाई को धीरे धीरे चल करके वो मापता है। इग्नोरिंग विजिटर्स, और दर्शकों को भी वो अनदेखा करते हुए अपनी पिंजड़े की लंबाई में धीरे धीरे चलता है। He hears the last voice at night, वह रात्रि के अंत में होने वाली आवाज़ों को सुनता है। द पेट्रोलिंग कार्स, जो घूमने फिरने वाली कार हैं, and stares with his brilliant eyes, और वह अपनी चमकदार आईज, आँखों से एट द ब्रिलियंट स्टार्स, और चमकदार तारों को देखते देखते, स्टेयर्स मीन्स घूरना, देखते देखते निहारते निहारते अपनी पूरी रात बिता देता है। Now this poem has been finished. Students, at last we can say that कि राइटर जो है वो इसकी फ्रीडम की बात कर रहे हैं। जो थीम है वो एक एनिमल के फ्रीडम की थीम है। वो बंद है, अगर वो बंद नहीं होता तो वो क्या क्या कर रहा होता। राइटर ने हमको ये बताने की कोशिश की है कि जानवर, अगर ये टाइगर हमारा फ्री होता तो ये क्या क्या कर रहा होता। ये शैडो में छिप करके प्लम्प डियर का वेट कर रहा होता और जो जंगल के किनारे पर गाँव होते वहाँ पर वो जोर आवाज़ में चिल्ला करके गाँव वालों को डरा रहा होता। लेकिन अब तो ये सलाखों के पीछे है, तो ये अपनी रात कैसे बिताता है।
जो चिड़ियाघर में होने वाली लास्ट आखिरी की आवाज़ें हैं, उनको सुनता है। वहाँ पे जो देख, देखने वाली, निरीक्षण करने वाली, घूमने फिरने वाली कार्स निकलती हैं, उनको देखता है। और आखिरी में वो चमकदार तारों को देखते हुए अपनी पूरी रात बिता देता है।